नविवाहिता की हत्या करने का आरोप उसके पती पर लगा है कारेवाही की मांग को लेकर मृतिका के परिजनों ने पुलिस से न्याई की गुहार लगाई है मामला मुफसिल थाना छेत्र के बीची गाउं का है जो हमरितक के मामा सास्वत पाठक ने बताया कि गौतम पाठक द्वारा दहेच के लिए प्रताडित किया जा रहा था लेकिन और में रहे थाना प्रभारी की द्वारा कारेवाही में लापरवाही बरतनी की कारण बीची गाउं में विवाहित महिला को जला कर मार दिया गया अब बेटा कहीं सा दिलवाईए सब जमीन बेचके खा रहा है उसका चाहिए बेटा को गोतम पाठक सजा उसको मिलना चाहिए सजा चाहिए मेरी बाहन बहुत बाराई सब के पास गुहार लगाने के लिए लेकिन किसी नहीं दिया तीन साल पहले इसे रड से मारा कै तो जंग म हम इसके मामू है 2013 में बढ़ियांस इसका साधी विया कि यह जमीन बेचके मेरी बहान बिद्वा है जमीन बेचके साधी की 10 लाख रुपया उसको देख करके का तो परपटी वाला है चलो बेटी मेरी सुखी रहेगी लेकिन दो साल के बाद पता चला कि पियाक है गंजड़ पिना मारना वही उसका पैसा था वही सका पैसा था बैसारीट मैं दो सब्सभाई पर रहा जाते हो तुम लोग करके तुम आगे सा करोगे तो तुमको मं सजादेंगे तो कोतम पाता कि सका पती का मन नहीं बढ़ता अज मन बढ़ गया दारूपी करके और लड़ाई करकर के, और मेरी बिटी को आग लगा कि ठारा तारीक को बुद्वार को चार बजे जोल के मार दिया, हम चाहते हैं यहीं सरकार से, और आप लोग सभी से, कि इसको सजा दिलवाई है, गोतम को भी फासी हो, उसी को लारा को इसी ही मारे, बस, और उसके सास को सास खाड़ी होती थी खाड़ी हो कि मेरा नाम साश्वत है हम इसके मामु है आग लगा दिया पूरे परिवार में को तम्मा उसको पकड़ के मारे हैं